हे दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको कुरोना वाइरस से रिलेटेड कुछ मिट्स के बारे में बताऊंगा सो लेट्स के ड़े स्टार्टेड मीट नमर वन क्लोरिन और अलकोहल को स्कीन पर स्प्रेग करने से बॉडी के अंदर का वाइरस मर जाता है तो ऐसा नहीं है यह बहुत डेंजरस है अगर आप अलकोहल और कलोरिन को अपने स्कीन पर स्प्रेग करते हैं तो आपका स्कीन डेमेज हो सकता है और अगर यह आपके माउथ और आइस में चला जाए तो और भी नुकसान हो सकता है अब यह दुनों केमिकल्स का यूज किसी भी तरह के सर्फेस को डिस इनिफेक्ट करने के लिए यूज कर सकते हैं ऐसे कोई भी केमिकल्स और प्रोड़क्स को अपने बॉड़ी के उपर लगाने से बॉड़ी के अंदर का वाइरस नहीं मर सकता है मीत नमर टू कोरोना वाइरस सिर्फ बच्चे या बुड़े को होता है तो ऐसा नहीं है यह बिल्कुल गलत है कोरोना वाइरस किसी भी उमर के लोगों को हो सकता है लेकिन हाँ कोरोना वाइरस बच्चे और बुड़े को ज़्यादा परहसान करता है उन्हें ज़्यादा तक्लिफ देता है मीत नमर थिरी जिसे भी COVID-19 यानि कि कोरोना वाइरस डिजीज होता है वो मर जाता है तो ऐसा नहीं है यह भी गलत है मरता वही है जिसका यह immune system weak होता है या फिर जिसे पहले से ही कोई बीमारी हो जैसे में blood pressure, diabetes, asthma, इत्यादी मीत नमर फोर फेस मास्क लगाने पर कोरोना वाइरस से बस सकते हैं तो ऐसा नहीं है आप कोई भी ordinary मास्क लगा कर किसी भी परकार के वाइरस से नहीं बस सकते हैं एक special type का मास्क होता है जो बिल्कुल tight होता है आप सिर्फ उसे यूज कर के वाइरस से बस सकते हैं मीत नमर फाइब वोटका, विस्की या फिर कोई भी सराब का यूज कर के आप कोरोना वाइरस को मार सकते हैं तो ऐ भी 100% गलत है कोरोना वाइरस सौप और वाटर से धोने पर ही मरता है या फिक कोई भी ऐसा लिक्वीड यूज करना जिसमें अलकोहल का मातरा 60 से 70 परसेंट होता है आप उसे यूज करके कोरोना वाइरस को मार सकते हैं अमीद 6- Antibiotics से कॉरोना वाइरस मर जाता है यह भी जूठ है अंटिबायोक को मारता है नाकि कॉरोना वाइरस को यह सकते है جैसे मैं हर 15 मिनट पे पानी पिना लहसुन खाना त्यादे है लहसुन खाने के कई फायदे हैं लेकिन यह जूठ है कि आप इसे खाकर कॉरोना वाइरस बच जाओगे मित नमर एट, गर्मी बढ़ने पर कॉरोना वाइरस खत्म हो जाएगा यह भी बिल्कुल बगवास है मित नमर नाइन, कॉरोना वाइरस सबसे खतनाक वाइरस है SARS-CoV-2 62 Celsius तक की temperature पर survive कर सकता है ऐसा नहीं है SARS-CoV-2 बाकि वाइरस के मुकाबले तेजी से जरूर फैल रहा है लेकिन इसका मतलब ए नहीं है कि बहुत खतनाक है इससे भी खतनाक वाइरस का सामना हम लोग कर चुके हैं जैसे में Ebola, H1N1, ETC उमीद 10 ए विमारी चमगादर खाने पर फैला है तो ए भी गलत है ए अभी तक कंफर्म नहीं हो पाया है कि ए वाइरस कोई सा जानवर से आया है लेकिन इस सच है कि ए वाइरस कोई जानवर से ही आया है दोस्तो ए थे कुछ उमीद्स कोरोनोवाइरस के बारे में मुझे उमीद है आपको इस जनकारी अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करें अपने दोस्तों साथ सेर करें और ऐसे वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को जरू सब्सक्राइब करें और हाँ ठैंक्स पर वाचिंग